तू मुझे नकली गंद दिखा कर मार डालेगा मार डालेगा करके हूल दे रहा था तू जानता नहीं मैं कौन हूँ क्या है कि एक्टिंग अगर अच्छी करूँगा तो नेच्रल लगेगा न बोस तेरी नेच्रिल अक्टिंग तो मुझे भी पसंद आई है तुझे मैं छोड़ दूँगा एक बात बता पर तेरे इस परफॉमेंस के बारे में तेरे बॉस को पता चला तो एक बारे में तो ने एक बारे में अधिस के अधिस पारे में टूँगा प्रोड़े ने प्रू़े अख्या ये एक बारे में वेड़े अधिस भ्सका it प्सका उड़ उड़ ए नंदू, एसे क्यों चिला रही है तू? क्योंकि मैं पागल हो गई हुई इसलिए मैंने ऐसा क्या कर दिया ज़ो इसलिए गुसा कर रही है मुझे जिन भी चीजों से डर लगता है वो सब करके तो मुझे मारने का प्लान बना रही हो और मुझे से पूछ रही हो कि मैं चिला क्यों रही हो इस वकपर बूत का गाना चलाकर हिरोईं की तरह इधर उधर खूम रही हो मुझे चाकू से डर लगता है तुम्हें पता है न? मैं उसे यहां क्यों रखा तुमने? रात के समय मुझे अखिला छोड़कर कहीं नहीं जाना चाहिए यह बद तुम्हें पता है न? रात में तुम्हें डर लगता है और रात बर जाकर तुम्हारी रखवाली करनी है यह सोचकर मैं डर रही हूँ मैं तो चाहती हूँ जल से जल तेरी लाइफ में लड़का आ जाए इस नाइट ड्यूटी को उसे ट्रांसफर करके अंकल के साथ अराम से सेटल हो जाओंगी यही सोच रही हो ना? यह कभी भी सच नहीं होने वाला मुझे पसंद आने वाला लड़का ना मिला है ना कभी मिलेगा ए नंदू, तू ऐसा क्यों सोच रही है? तुझे भी एक अच्छा लड़का जरूर मिल जाएगा जे के, जे के आलियास जैदेव कननपपा ऐसा विचित्र नाम इस इनसान को किस ने दिया? इसके माबाप, इसके दादा के बहुत बड़े फैन है बापको दादा का रोमेंस पसंद है इसलिये दादा की दोनों खूभियों को मिला के अपने पेटे का एक फिल्मी नाम रख दिया यह जी क्या जितने जोश्वे क्यों है इसके पीछी का रहस्ष क्या है? इस सवाल का जवाब है नंदिनी इन दोलों के बीच प्यार का चक्कर कैसे शुरू हुआ, आए, हम लोग उसकी हाइलाइट्स देखते हैं, बस एक छोटी सी कहानी के तार पे के तार ए, दिखाई नहीं देता, आखे कोल कर नहीं चल सकते, अन्य हो तो जाकर इलाज करवाओ सांड की तरह ए, फेस टू फेस माता फोड़ दिया, फेस टू फेस कहां माता फोड़ा जी, फेस तो टैची नहीं हुआ, मैंने तो मत बोलो लड़के बारले में ऐसा गलत मत बूलो कर दो तो तुम लोग आे के सामने टाइम वेट करके छिक्नी बन कर आती हो न इसलिए ना चाहते बहbag नजर फिजल जाती है इसलिए धो अगूर लेता है न घुरोगे घुरोगे आईपीए सेक्षण 349-350-351 के तहक अंदर करवा कर जब लेडिस पुलिस से मार खाओगे न तब अकल चिकाने आएगी ए लड़कों का ना तोडने का डिपांडबेट होता है तूटने का नहीं लड़की तो आई पर काम नहीं बना पर नंदी नहीं फिर से मिले बिला नहीं रह पाए ऐसी सिच्वेशन के बीच में चलने वाली तू-तू-मैमे से शुरू हुई ये प्रेम कहानी तुम कुल बहुत बड़े डॉन हो क्या अंदर आना है तो आओ वना जो ख्लोज करो प्रेट करा जाए एक थिरानी फिर शुरू हुई कहानी वाद में यह क्या हुआ लिफ्ट में जर्क क्यों मारा आप जैसी सुन्दा लड़किया ना नीचे से उपर उपर से नीचे बेकार का राउंड मारती है तो बिचर लिफ्ट कब तक चलेगा इसलिए जर्क मार कर खराब हो गया है अरे अब क्या करूं रात में गूमने का शौक नहीं हमें भी रात में गूमने का शौक नहीं है तो फिर ऐसे शांती से क्यों खड़े हो कुछ करो ना हां बिल्कुल नहीं है एक तो यह लिफ्ट खराब है उपर से लड़का और लड़की कुछ करेंगे तो अच्छी बात नहीं है ना ज्यादा स्मार्ट पत बनो हां मेरे कहने क का मतलब है इस लिफ्ट का कुछ करो मैं क्या कर सकता हूं तब तो यह केस वो केस मुझप ठोग रही थी ना अभी लिफ्ट पर भी केस ठोग दो ना तुम ना कोई काम के नहीं हो क्या क्या क्यों क्या क्यों मैं क्या तुम्हें लिफ्ट रिपेर करने वाला दिखता हूं तुम अपना फोन दो नहीं दे सकता क्यों नहीं दे सकते हमें यह से बाहर निकल ला है दो नहीं मैं नहीं दूगा कैसे इंसान हो तुम तो चलो अरे अरे नहीं नहीं अरे आत कर ला इस घटिया फोन के लिए तुम इतना दशन मार रहे थे एक स्मार्टफोन क्यों ने ले लेते तुम स्मार्ट लोगों को स्मार्टफोन की क्या जुरूरर्य और तुम्हारी इतनी ऊकात नहीं है कि दस रुपे का रीचार्ज करवा सको ये भगवान, ये लो अपना फोल नहाते वक्त पैर रगणने की काम आएगा फैंग आउट वापस दे दिया पता नहीं सुबह सुबह किसका चैरा देखा यहाँ अकर इसके साथ फंस गई छे मेरी तरफ से भी छे लिफ्ट ठीक हो गई अरे हाँ ठीक हो गई हलो स्मार्ट बॉई हाँ मी हाँ हाँ कैना हेल्प यो अगेन हेल्प लिफ्ट में जो हेल्प की वो काफी थी पहले जाकर बैलस टेलवा दो तेखा ये सिल्सिला शुरू हो ही गया प्रेम कथा शुरू हो गई अरे तुझे कोई काम मिला या नहीं रोज मेरे पॉकिट से सवर्व बैक कम होते जा रहे लेकिन तरी नौक नहीं लग रही ऐसे कुट्टे की तरह जो भौक रहा है वो है इसके बच्पन का दोस्त रिशी केतू मेरे शॉर्ट काट आडिया तो तू मानता ही नहीं है अगर तुने मेरी थोड़ी भी बात मानी होती ना तो आज तू किसी काम पे लग जया होता है चला था अपना दिमाग लगाने बगल में बच्चा और गाउं में धीन हो रहा है एए रेशी के तू प्रैक्टिस प्रैक्टिस करके मेरा दिमाग मत खराब कर मैं मैं अच के लिए तयार हूँ कर दो पैसे कमा के सुखी जीवन जीएंगे बर बात तो तुरे पढ़ने पढ़ी ने रही है तुझे क्या नीजा नी पड़ता यह बड़ा गे मैं यहां आग बंद करके लोग नीशाना लगाते हैं कि लाइट उफ कर दें यह हैं लाइट आफ मैं सीरियस्ली बात कर रहे और तुझे मजाग सुझ रहा है क्या मैं अभी सीरियस्ली वोल रहा हूं मैंने डाट जयां तो कहीं है मज़े मानने का प्लान तो नहीं बना रहे है अब यह क्या करने वाला है प्लाइट अन कर सच में क्या हुआ अंदेरे में भी तुरे निशाना एक दम ठीक लगाया भाई सुपा भाई मैंने का निशाना लगा है सई जगा इससे देख के आ वे उजाले में नाभी ठीक से दिखती नहीं लेकिन अंधेरे में तुन्हें नाभी के अंदर वाले तिल पे निशाना बोर्पडिया लगाया बॉस् कितने दिन तुम कहां चुपा कर रहा हूं रिशी के तू रिमोट कहा है अरे वहीं टेबल के नीचे रखा हुआ दिखाई ने देता है क्या जो चीज जहां हो नीचे यह वहीं रखा करो राइट साइट का सामाल लेट में रख देते हो हे तुने रखने की बात कहीं तुम मुझे याद आया कल मैं अपना कमरबंद गिरवी रख रहा हूं अरे भाई साब इसे कौन रखेगा हेलो चांदी का है कमसे कम आदा किलो का तो हो गाई क्या हाँ चाओ तो देख लो कितना बड़ा है मेरे दादाजी ने दिया था कल इसक जब जो जो होना है तब तब वो होकर ही रहता है जिसका परफेक्ट एक्जांपल है नंदरी और जेके कि अधार को बिर्यानी खाऊंगा इसलिए सुबा के नाष्टे के पैसे भी मैंने यहीं लगा दिये अब वाटर मिलेगा या क्वाटर मिलेगा यह सब तेरे हाथ में देख तीन पीन है और पांच हजार रुपए मा भारत में अर्जुन ने जैसे मारा था एकदम ठीक निश अर्की अचला का दा लूंगा दूरा को यही27 अचला ने करुछ ऩाल Mother कि अच्छा जाना हमें दोड़ाएंगा पुलिस को समझ क्या रखा है गए लादकी को जल्दी हास्पेटल लेका जाओ कि अच्छा ले जाना देखने में तो बड़े शरीफ से लगते हो लेकिन तुम्हारे लिए ये जगह नहीं बनी है इसलिए यहां से नौद हो गया रहा हो जाओ पॉर्टे मरना से तो आदमी को बार दिया चल तुझे घर चल के बताता हूं से लोग बड़े गुंड़े देख्या है अला चला जाओ यहां से कौनर है तू इसको ढूंड रहा है तू मैं अपनी खोई हुए चीज तो ढूंड नहीं पा रहा हूं इसको कहां से ढूंड कर लाओंगा जबागे यह से हाँ मेरी बीवी की फोटो दू क्यों मैंने नहीं देखा है तू कैसे दोस्ता यार प्रबलम सॉल करने के प्रबलम में डाल दिया बॉट पर निशाना लागाने को बोला तो तोने गुंड़े पर निशाना लागा दिया मैं उस मानवारी के डर से मास्क पहन के गूम रहा तू ऐसे ही जाधा अच्छा लग रहा है तू जू करके चल ला याज क्या हुआ अरे बहुत देखो वहाँ अरे वहाँ वह बटला क्या हाँ वही तू चल मैं बताता हूँ यू स्केंट टेल डूड सुन उसका नाम नागा है फिटिंग मास्टर है बहुत संकी इंसान है भगवान ने उसे जुबान ना देकर बहुत अच्छा किया नहीं तो वह गाउं गाउं में आग लगा देता है असा क्या मैं सही से रहूं ये बात वह बिलकुल नहीं चाहता मु डॉक्टर अब सच में मुझे देखने आये हैं हाँ नंदिनी मुझे देखने आये हो लेकिन तब से शबरी कोई देखे जा रहे हो ऐसा कुछ नहीं वसे शबरी कहीं भी जाते हैं तो थोड़ा सभल कर रहना चाहिए हे भगवान अब चोर आकर हमारी गर्दन पर चाकू तरह आया और हमारी नंदु को बचा लिया नंदु एक बात तो बोलूँगी वो लड़का एकदम फिल्मी हीरो की तरह लग रहा था वो हाइट वो पस्नालिटी और उसकी आखे इतनी शाप थी कि क्या पताओं तुझे न ऐसा ही लड़का मिलना चाहिए नंदु जेके कौनसे खेत की मूली है ये जाने बिना ही जेके नंदु का पेवरेट देखा पक्का तुम्हें ना दिखने की बिमारी है उस दिन तुमने शॉपिंग मॉल में धक्का मारा था और आज नमस्कार करने के वक्त मेरे अपन गेर कर अलो मुझे क्या तुब बात मत करो तुम चुप लोगा नहीं तुम चुप लोगा नहीं चांटी आप सॉरी वह मेरी नंदु थोड़ी बेबकूफ है शब्ला ज्यादा बोलती है उसे कुछ समझ में यादा तो मुझे कर द्धान मत दो नंदिनी तुम्हें पता यह लड़का कौन है यह वही है जिसने तुम् कर दो एक्सक्यूज मी यह उनर आप में जैसा सोचा है मैं उतना भी बुरा नहीं हूं मुझ पर लगाएगा इस सारे इलजाम वापस लोगी यह उनर नहीं नंदिनी जेके चले नंदिनी बाई वाई शीन सून ओके बाई क्या बात है नंदू? क्या हुआ? कोई बुरा सपना देखा गया? शबरी नीचे तुम उपर डॉक्टर कभी डॉक्टर नीचे कभी तुम उपर कभी ऐसे किरकर रोलर की तरह रोल किया है क्या? नहीं तो कभी नहीं तो पर मेरी फेलिंग तो मैं समझ में नहीं आएगी शबरी लाइट लाइट अन है और पूरी रात अन ही रहेगी लाइट अन रहेगी तो मैं शांती से कहसे सौपाऊंगी सपना देखने में इंडिस्टेबिंस होगा ना आफ कर दो गुद नाइट गुद नाइट सपने में करीने आएगी तो रुमांस करूंगा लेकिन ये लाइट अन आफ करके मेरे सपने का कचड़ा कर रहा है अगर मुझे गुस्सा आ गया तो मैं इसका बैंट बजा दूंगा फिर मैं देखता हो यह चाकर था तब से लाइट अन आफ करके जुमके को देख रहा है मैं सो हूँ या नहीं पहले यह बता जुमका नहीं देख रहा हूं रिशिके तू मैं उसे फील कर रहा हूं अपना फील अपने पास राख क्या है टिंशन के वज़े से मेरी हालाद खराब होगी और तू इतनी रात में अब तक तू शिकार के पीछे भागता था अब शिकार ही तेरे पीछे बूरी तरह से पढ़ गया है अल दी बेस्ट चिप चाप सोजा हूं गुड़ डइट अरे एदे जान घलत तुमसे देखाने जाता नहीं करते हैं अब आना पंशेमेंट में आजए हालो आज गवर्मेंट हॉलिडे हैं कोट नहीं खुलता इसलिए पनिश्मेंट मैं ही दूंगा तो जा रहे भाई यह हीरो लोगों की यही एक प्रॉबलम है करेक्ट टाइम पे इंट्री मारते हैं अभी बच्चा यार तुझ में इतनी हिम्मत नहीं है इसे छूड़ देते हैं या मारेगा क्या मार ना मार मार अरे मार ना आना आना क्या बात है अच्छा मारता है रे अपने चारों तरफ दे प्यारे ऊटकि प्राइब इंटा है यहां है recordings कि प्रॉबलम मार उलिख इंट करेक्वार आना कारें यहां है अँआ्ट您त्क प्रॉपलिट बबात्रों से करेक्वल ऐसरे हैं कि अठीज इठीए। ज्ट ज्याओं। थांक्स वेलकम यह कैसा मिररकल है ना मुझे तो फिल्म जैसा फील हो रहा था मुझे जब प्रॉबलम होती है तो कहीं न कहीं से प्रकट हो जाते हो और मुझे बचा लेते हो अच्छे लोगों पर ज्यादा प्रॉबलम नहीं आती अक्षमात अगर आती है उनकी रक्षा करने के लिए कोई अच्छा ही आ जाता है यह तुम्हारे पास था मुझे लगा मैंने इसे खो दिया है अच्छे लोगों का कुछ भी नहीं खोता है अक्षमात खो भी जाए तो किसी अच्छे को ही मिलता है थांक्स अगें उस दिन तुमने मेरी जान बचाए और आज मेरी इसत एक लड़की की जान मान कौन बचाता है बता है तुम्हारे जो दिल के करीद होता है या फिर आगे जाकर दिल के जैसे तैसे अब प्रपोस करने का टाइम आही गया अब आगे घटने वाला है एक आश्चरे जनक किस्सा हाई हाई इतनी शान्त क्यों बैचे हो जेके कुछ बोलो ना बात करने के लिए तो बहुत कुछ है लेकिन क्या बोलो कुछ आ नहीं रहा है क्या का तुम्हारा ब्लड ग्रूप क्या है ए पॉजिटिव मेरा बी पॉजिटिव ये क्यों पोच रहे हो अच्चुली भगवान ने सबको एक ही रंग का खून देकर ब्लड ग्रूप अलग अलग बनाया पता है क्यों नहीं पता नहीं जानती हो मुझे लगा तुम्हें एडूकेटेड हो तुम्हें पता होगा मैं लॉयर हूँ डॉक्टर नहीं ये सामान्य ग्यान है वे ग्यान नहीं ठीक है अब बताओ क्यों है ऐसा वेरी सिंपल अगर सबका ग्रूप एक ही बनाया होता बेचारे मच्चर मच्चरों की वज़े से ऐसे क्या देख रहे हो जेकर देखने का मन कर रहा है इसलिए देख रहा हूँ ज्यादा देर देखोंगा तो कोई केस कर दोगी क्या एक कमान जेक है उस समय तुम अन्नोन थे एक अन्जान इंसान और अब वेल नोन बहुत करीब इंसान क्लियर हाट इस रियल ब्यूटी ऑफ लाइफ कहते है न वो क्लियर हाट मैंने तुम्हारे पास देखा है जब से तुमसे मिली हूँ मेरी दुनिया बिलकुल नगीन हो गई है तुम्हारे साथ लाइफ लॉंग से क्यूर रहोंगी ऐसी मेरी स्ट्रॉंग फिलिंग है आर एक और बात है तुम्हारे आने से मेरी जिन्दगी कलरफल तो हो गई है लेकिन मेरे आने से तुम्हारी कलरफल जिन्दगी ब्लाइन वाइट ना हो जाए ऐसा मुझे डर है वॉट मुझे एक बीमारी इए बीमारी नाइटोफोबिया क्या नाइटोफोबिया हां यके यह बीमारी कैसे हुऒ यहीज कि मेरा एक बहुत सुन्हदर सा परिवार था मेरे ममी पापा दोनों आडवुकेट थे मेरे मेरी पापा मुझे जितना प्यार करते थे उतना ही अपने प्रोफेशन से भी प्यार करते थे खलत करने वालों को पनिश्मेंट दिलाने तक वो शान्त नहीं बढ़ते थे रघुवी और उसका भाई विठल भी उनहीं में से एक थे और सजा काटने के बाद मेरे ममी पापा से बदला लेने के लिए एक रात का इंतिजार कर रहे थे कि अध्यार कर रहे हो ओडर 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 लायर विश्चनाथ जी ने अपने पूरी शक्ति लगा कर हम खतरनाथ मुझ्रिमों को जेल के अंदर करके बहुत बड़ा जोर्म किया है इसलिए यह अन्याया लए अब तुम्हें और तुम्हारा साफ देने वाले तुम्हारी श्रीमती पत्नी को पीच सड़क पर मार डालने की सजा सुनाती है अच्छा सती सावित्री हो तो पहले तुम्हें मार डालूं क्या यह कालेश्वर तुम दोनों पत्ति-पत्नी को एक साथ से उपर भेज रहा हूं वहीं साथ में रहना हाट अ और तब से यह बेमारी मेरे साथ साथ चल रही है पर खुशी की बात तो यह है कि जब से तुम मेरी सिंदगी में आये हो मुझे रात में अब कम डर लगने लगा है तुम अगर मेरी साथ रहोगे तो शायद मैं भी नॉमल लोगों की तरह जिंदगी जी पाऊंगी ऐसा मुझे मेरे प्यार को तुम अपनाओगे क्या वो कोई बात में तुम महराम से सोच कर अपना फैसला बताना अकर तुम हाँ कहोगे तो आल बीडर हापियूस परसन अफ प्लानेट तो इसमें सोचने वाली बात क्या है प्यासा कुए के पास जाता है लेकिन जब तुमा खुद प्यासे के पास आरी तो तुझे क्या प्राबलम हो रही है दिस इस नॉट गुड यूनो नाइटो फोबिया मतलब जिसे रात में डर लगता ही आई ना देख रात के समय जब ल का सब्सक्राम में चाहिंन जाओ एक्रocytec'र अइस्तं अच्छा मोधते उसी कोई नट फोई जाव, यूसिस नौ बंधें पिलाले बातो जैसे तूझा नाड़ लिया में। लिश्री के तू एक भालू के शरीर से सौ बाल भी ज़ड़ जाए ना तो कोई बड़ी बात नहीं पर किसी टकले इंसान के सर से एक भी बाल ज़ड़ जाए ना तो वो बहुत बड़ी बात होती है पताएं मैं इस शेयर में क्यों आया ये लक्ष्मी अपने बेटे के लिए लड़की ढून रही है सुनते ही सारी की सारी लोग मैं अपनी बेटी देती हूँ अपनी बेहन देती हूँ अपनी पोती देती हूँ ये कहकर मेरे तो पीछे पड़ गए लेकिन मैं ऐसे वैसे किसी लड़की को अपनी बहु बना लूँ शहर से बड़ी डिग्री लेकर आया है मेरा बेटा और वो डिग्री पाने के लिए उसने कितनी मेहनत किये पता है सच में? कितनी? अरे कॉलेज वाले तो उसे अड्मिशन नहीं दे रहे थे क्या आपका बेटा इतना कमजोर है? मेरे सुन्दर बेटे को कॉलेज में अड्मिशन देने से कही कॉलेज की लड़किया विगड न जाया है ऐसे डर था उन्हें अरे ये सब तो कुछ भी नहीं है स्पोर्स में फर्स्ट कराटे चेंपियन है डान्स और ड्रामा में तो हमेशा गोल्ड मेडलिस रहा है मेरे बेटा कि सी भी फिल्ड में आप उसको टच भी नहीं कर सकते हैं बताएए न क्या मैं आपको पसंद हूँ ये रिष्टा अगर आपको मन्जूर है तो मुझे भी ओके है अरे आज कल मुश्किल से दसवी पास करने वाले कभी इस लड़की के साथ कभी उस लड़की के साथ आवारा गर्दी करते हुए देर रात तक उसके साथ घूमना फिरना ये सब चलता ही रहता है लेकिन मेरा बेटा सूरज जलते ही जो घर पर आता है न उसके बाद अगले दिन तक सूरज उख गया तब उठाने पर उठता है आपके पती का ये बहुत बढ़ा गुष आपके बेटे में भी मौझूद है हा न और इसके साथ मेरे बेटे में एक महान गुन भी है मेरा घर अगर आख से जलकर राख क्यों न हो जाए लेकिन वो जूट कभी नहीं बोलता है सब बेटा है मेरा मुझे आपको कुछ बताना है ऐसे लड़के का मिलना तो हमारा सौभा क्या है बेहन अभी से कुछ फैसला मत करो पापा मुझे लड़का पसल नहीं है ममी वर्काउट नहीं हुआ घर चलते हैं अरे क्या वर्काउट नहीं हुआ अपनी बेटी से ही पूछ लो संदेटा आज अगर तुने ये कहा कि मुझे लड़की से अकेले में बात करनी है तो मैं तेरी जबान खीच कर रख दूंगी समझे लड़का लड़की परसनली बात करना चाहते हैं तो औरत उनके बीच में क्या कर रही है अब वो उसके घर की बहु बनेगी तो होगी कोई ज़रूरी बात वो कहना की मैं बताती हूं न परसनल मतलब दो लोग बीच में तीसरे को नहीं घुसना चाहिए क्या मुझे कुछ बताना है क्यों बेटा क्या हूँ बेटा मैं मर जाओंगी पर इससे शादी नहीं गुरूंगी पापा निकल जा निकल जा गधे वें बेटी को घर से निकाल दिया लोग मेरी बुराई करेंगी तो करने दो वो मैं सै लोगी लेकिन तु निकल जा आज से इस घर में तेरे लिए कोई जगर निकल जा चल भाब मैंने तुझसे क्या मांगा तेल ला कर दे घी ला कर दे यह सब मांगा अरे किसी लड़की को देखने जाता है तो अपना मूँ बंचूनी रखता मुझमें ये वीकनेस है, मुझमें वो वीकनेस है तुझे हरी शंदर का पाठ पढ़ने को कहा था अरे जो लोग ठीक से मर्द भी नहीं बिखते वो लोग आराम से शादी करके निशादी शुदा जिन्दगी चला रहे है ना अरे तुझ में इसी कौन सी महा वीकनेस है अरे ये वीकनेस तो दरे बाप में बिखी ना तुझे घर घर ले जाकर अपनी बेज़दी करवाने का मुझे कोई शौक नहीं है देख अगर तुझे मा चाहिए ना और अगर इस घर में कदम रखना है तो तुझे मेरी बहु को लाना होगा बस और कुछ नहीं और एक बात सुन ले अब आगे तेरी जिन्दगी में अगर कोई लड़की आए तो उसे यह सच नहीं बताएगा मेरी कसम खा मेरी कसम ममी यह सब ठीक है लेकिन कसम क्यों इसे वापस ले लो क्या वापस ले लो मेरी बात सुने का पहले किया सुनो तेरी बात वहुक्षे मुझे रात के समयी तिखाए नी देता अंधा हो जाता हूं मैण मुझे पैदा करने वाले मेरे माँ बाप की कसम ए चल हाथ अटा ना सुबह जब तेरे पास आया तो बोला तो तेरे बदन से बदबू आ रही है अब रात होते ही चिपक क्यों रहा है लेकिन मेरा बेटा सूरज ढलते ही जो घर पर आता है न उसके बाद अगले दिन तक सूरज उग गया तब उठाने पर उठता है जुमका नहीं देख रहा हूं रिशी के तू फील कर रहा हूं कितना बड़ा जटका दिया तुने मैं खुद को बड़ा खिलारी समझता था लेकिन तू तो मुझसे भी बड़ा है हाँ किसी को शक भी नहीं होता तु यह सब कैसे मेंटेन करता है वो तो मेरा टैलेंट है मेरी आखे जरूर कमजोर है लेकिन मेमरी बहुत स्ट्रॉंग है हम दिन में जहां भी जाते हैं अच्छी तरह से सर्वे करके रात को रिजिस्टर कर लेते हैं इसे लिए रात को प्रॉब्लम नहीं होती है अब देखो मुझे कुछ नहीं दिखाई दे रहा है लेकिन फिर भी तुझा देख रहा हूं है ना सही है उसे रात को डर लगता है और तुझे रात में दिखाई नहीं देता है मुझे लगा तुम प्रॉब्लम का सलूशन दो के तुम मजाग उड़ा रहे हो मेरा देखो मेरे रात कुमार यहां कोई समस्या ही नहीं है वो भी माइनस है यहां भी माइनस है माइनस इंटू माइनस आल्वेस प्लैस सब ठीक हो जाएगा शाम के छे बसते ही दोनों कमरे में जाकर चुप चाब बैट जाना समस्या खुद ही समापत हो जाएगी मतलब मैं नंदीनी को अपनी सच्चा ही ना बता हूँ मेरी माँ की कसम नहीं बता रहा क्योंकि फ्लैस बैक में तूने अपने माँ की कसम खाई थी आगे कभी नंदीनी को ये बात पता चल गई तुम में बच्चे प्लाट कर ले रहा है चुपकर चल बैट यहाँ उसके पता चलने के पहले तुमारी लबिश्टोरी डी तक पहुंच जाएगी दारू में सोड़े के तरह सूपर कॉंबिनेशन होगा उसके बात बता चला त अब जा के तु सिर्फ हाँ बोल रहे जेके तुम्हारी आखें ही तुम्हारी दुश्मन है तुमने मेरी प्रपोजल को एक्सेप्ट कर लिया है ये तुम्हारे बताने से पहले तुम्हारी आखों ने बता दिया मुझे एक्सेप्ट करने वाली तुम्हारी आखों को मुझे कुछ न कुछ गिफ्ट देना होगा मुझे पता था कि तुम मेरा प्रपोजल एक्सेप्ट कर लोगे इसलिए मेरी तरफ से तुम्हारे लिए ये छोटा सा गिफ्ट मेरी आखों में आखे डाल कर देखने वाली तुम्हारी आख हमेशा सेफ रहनी जाहिए इसे लगा कर अगर तुम रात के समय भी गाड़ी चलाओगे तो सामने से आने वाली गाड़ी की लाइट तुम्हारी आखों पर नहीं पड़ेगी नंदू क्या ये गिफ्ट मेरे लिए क्यों अगर तुम ये लोगे तो बदले में मुझे भी गिफ्ट देना होगा ये ही सोच रहें हो ना टोंट वरी जेके मैं बाकी लड़कियों की तरह कॉसली गिफ्ट नहीं लोंगी वो नहीं ओके ओके मैं तुम्हारी बात समझ गई सेल्फ रिस्पेक्ट अब तुम्हें म दर की वज़य से मैंने नहीं देखा तुम दिखाओगे ना आहां, इसमें क्या है, ज़रूर दिखाऊंगा, तो फिर एक टैक्सी करके चले, क्या, टैक्सी, अगर टैक्सी में ही जाना होता, तो मैं टैक्सी ड्राइवर से प्यार कर लेती, मैं जाना चाहती हूँ, तुम्हारे साथ बाइक पर बैठ कर, तुम्हें कसकर पकड़ कर, आमुदा हिल्स पर जाकर, मैसूर पैलेस को जीब भार के देखकर, पुरे मैसूर को बताऊं, कि मुझे मेरा प्यार मिल गया है, अब मुझे डाज से डर नहीं लगता कहकर, जोर-जोर से चिलाना चाहती हूँ, कि यार मैं तिरा दोस्तु तुछ तो दिन खाना भी खिलाए था है साल एक कमी ने माइनस और प्लास बाबाजी का ठुलू कहां है प्रॉब्लम तुने हां करने को बोला मैंने हां कर दिया अब पता क्या करूं तु लड़की को इतना पसंद करता ही यही सोच के बोल दिया था उसे रात में डर लगता है तूने बताया था लेकिन रात में बाइक के घुमे के मुझे क्या मालूम अरे अब वो अब वो मुझसे कितना एक्स्पेटेशन कर रही है यह पता भी है तुझे जिसे साइकल चलानी नहीं आती उसे पाइलिट समझके बैटी है वो समझो तूरो मुझे असली में जो कुछ देखना है मैंने आज तक देखा रहे हैं यहां तो कि सीडी पे भी कुछ ने कुछ करेंगे पहले तैलवार है टाप लग्यों के तरह मत रो यार जहां चाह होती है वहीं रहा होती है हिम्मत मत हरो भाई विविल डू सम्थिंग डूड हाँ हाँ ह इस परिशानी के वीची लंगूर कहां से आगया अब क्या करूं इश्क करने से नि डरा इसके का इजार करने से निस लंगूर से डर रहे है तू अब चाहे दुनिया इदर से उधर हो जाए या उदर से इदर हो जाए तो उस लड़की को रात में बाइक बाइब लेकर ही ज जारों में गंदी-गंदी गालिया दे रहे है तुमको है अरे कुछ नहीं भाई यह बोल रहा है कि पूरे डिस्ट्रिक में सिर्फ दो लोग कोहीं लड़की नहीं मिली थी एक तुझे और मुझे अब तुझे भी लड़की मिल गई है यह मुझसे बदाश नहीं हो रहा है और मैं कुछ भी उल्टा सिधा करके तेरे और तेरे प्यार के बिच दरा डाल जोंगा ऐसी वात है गया एक काले सुपरमें तू क्या तेरा बाप और तेरे बापका बाप भी इसका एक बाल तक नहीं उकार करता है बाई जाथ की बाइक राइडिंग के लिए तुम तयार हो झाल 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 क्या यार एक दम परफेक्टली फॉलो कर रहा है अगर तू ऐसे फॉलो करता रहा तो दिखाई देने वाले से भी तू रेज जीत सकता है घर जाकर जी भर कर तारीफ कर लेना अभी तू ठीक से रास्ता बता तू इतना दी में क्यों बोल रहा है नंदनी ने तू एयरफोन लगाया है फिर वह कैसा सुनेगी यह उसने एयरफोन लगाया तो क्या मैं चिला कर बोलूँ ओके अगे प्रेकर है तू ज़रा ध्यान से चला ओके ओके प्रेकर के जटके पर कुछ तैच हुआ या नहीं कि वह देखो कितना सुद्धर है ना हां बहुत बाई हम लोग अभी चामूंडी हिल्स मिंटर कर रहे हैं तू मुझे ध्यान से फॉलो करना अच्छा मैं पहाड पर कैसे चड़ूंगा यह इतने ट्रैफिक में मैनेज कर लिया यह पहाड क्या आराम से कर लेगा चला जा ठीक है तुझे जहाना था मैं ले आया हूं उसे जो भी दिखाना हो दिखा कर सेबली बापस आजा मैं इहीं इंतजार कर रहा हूं ओके इंतजार कर अच्छा वक्ति पाल पर आजार यह थे जो पर आजारा यह थे जो पर अच्छा में आज कितनी खुश्य कुश्य कार्ण बोलने के लिए तो कोई शब्दी नहीं है मैंने तुम्हें गिफ्ट किया है इसका मतलब ये काउगल हमेशा लगा कर रखोगे पहले ही से उतारो और रात में इस पालस की ब्यूटी देखो तुमने बोला इसलिए मैं उतार रहा हूँ, ओके? वाउ इतनी ब्यूटीफल जगा तो मैंने लाइफ में नहीं देखी है अच्छा, वहाँ देखो वो जो लिफ्ट में एक लाइट है ना उसके बिलकुल सिंटर में एक लाइट आफ है अगर वो भी जल रही होती ना तो क्या बताओं क्या मस्त लगती वाप रे कितनी शार पाखे हैं तुमारी मेरी शापनिस क्या है मैं ही जानता हूँ मेरी इतने सालों का सपना आज तुमने पूरा किया जेके लव यू जेके वे तुमने नंदनी के साथ डुएट नहीं गा रहे गया डुएट क्या घंटा गाऊंगा मैं हलो अरे यार दिन पे दिन इसके नाइट प्लैंस बढ़ते ही जा रहे है कल बोल रही थी मुझे नाइट में पैलेस की लाइट देखनी है और आज रात को डिनर के लिए बोल रही है लड़किया रात में खाना खाना चाहती है उनकी बेसिक खोईश होती है एक अच्छे ओटल में ले जाकर खाना खिला दे अब खिलाना तो पड़े गाई ना इसलिए उसे रात में कैसे मेनेज करना होगा अभी से उस होटेल में आकर हर जगा का सर्वे करके एक दो कदम ऐसे ऐसे करके ना प्राहूं अभी ओके अल दी बेस एंड बस हाई जेकरी बैठो क्या बताओ तुम इस ड्रेस में मस्त लग रही हो एक दम हलो मैं यहां हूँ वहां कि देख रहे हूँ जो चीज अच्छी है तो अच्छी है जहां दिखे बोल दो हां है ना एक दम सही कहां इसमें हां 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 चंद्रा को बुलाओ वो नहीं है सर चंद्रा नहीं है अब आपको मैं क्या बताओं सर कोई बेवकूफ आकर उसे पांच्छो रुपे के टिप देकर चला गया तभी से वह दारू पर उल्टा सोया हुआ है तो पूरे प्लैन का कचुमर बना दिया सॉरी सर हमारे होटल में वो नहीं मिलता सर मेन्यू टो क्या खाओंगे जेके मेने उल्टा पक्डा है तो मेरे हिए उल्टा ना हां देखो यये मेरे लिए उल्टा है तो तुमारे यह उल्टा पकड़ाए मेने, तुम आपके गेस्ट होना, आउडर प्लीज, थांक यू, शबरी, जब भी गो फर दिस, वन फ्राइड राइस और नोडल, थांक यू, सार आपके लिए, एक लेमन सोडा, क्या, लेमन सोडा, स्टामक अपसेट, ए नंदू, इधर आओ, तीरा वन्दा होट तो है ही, साथ में दमाल भी है, हमें खाने पे बुलाया, और खुछ सोडा पी रहा है, एक्शली कहा है न, इस होटल का मैं रेगिलर कस्टमर हूँ, हमेशा मुझे चंद्रा ही सर्फ करता है, आज ही धोका दे गया, कोई बात नहीं जेके, कोई भी सर्फ करें यह तो तुम अभी समझ नहीं पाओगी, थोड़े दिन बाद खोदी समझ जाओगी, चंद्रा है न, वो लेमन सोडा हमेशा मेरे लेफ्ट में ही रखता था, मैं लेफ्ट में ही रखा है सर्फ, तुम्ने भी लेफ्ट में ही रखा है, कम ओन, जल्दी जल्दी खाओ, अब क्या है न, खाना ठंदा हो जाएगा तो उसमें क्या मजा आएगा, यह आप ही बताईए, करेक्ट, थाली सामने रखकर ज्यादा देर बैठना नहीं चाहिए, ऐसा मेरे दादा जी कहते थे, ओके, ओके, शबरी, जेके, शबरी को हिच्किया आ रही है और तुम चुपचा ब अरे यह क्या कर रहा हूँ मैं, मैंने चिली सॉसी दिया है, सॉस खा लेने से हिच्की तुरंच बंद हो जाती है, यह लोहा ही लोहा को काटता है, यह सुना है न, वैसे भी मिर्च को मिर्च ही मारता है, यह मेरा परसनल एक्स्पिरियेंस है, हिच्की रूख जाएगी, वन्टरफूल, जेके, सच में मेरे हिच्की रुख गए, जियली, तुम तो जीनियस हो, वो तो मुझे ही पता है, जीनियस हो के जानवर हो, यह जाधा दे रहा तो बक्का मैं पकड़ा जाओंगा, जल्दी निकल्ला होगा, मैं थोड़ा रेस्ट्रूम होका राता हूँ, आ स्टमक प्रबलम है, और थोड़ा लूज मोशन भी है, कोई बात नहीं, इस बात को इतना सीरियसली कह लेना, शबरी, लूज मोशन को कोई इतना सीरियसली देता है क्या, बेहिवियर स्ट्राफ, कोई बात नहीं, किसी और दिम मिलकर साथ में डिनर करेंगे ठीक है, तो बिल मगालू, इंद्रा, बिल, आप लोग निकलिये, तुम, वो मुझे थोड़ा काम है, वही रेस्ट रूम प्रोबलम, हाँ, वही वही, कोई बात नहीं, हम चलते हैं, चलो नन्न, ठीक है, ध्यान से जाना, बाइ, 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 ब कितना हुए, तुम ही बता दो, नाइन थर्टी सर, पांच सो रुपे दिये, इसमें भी चेंज चाहिए क्या, बिल, नो सो तीस रुपे का है सर, ये लो, ये लो, हजार का नोट, इंद्रा, वो चंद्रा का मिलेगा बताया था तुमने, क्यों सर, वो पांच रुपे जो क्यों सर, ये लो, हाँ近 है, वो ये लो, हैंठै, ये लो, हैंठै, ये लो बतायार है, भुपे बताप स्र, पांच सर, प्रूब जो, हैंठै, वो, हैंध वो, उे पांच व dönं मुझे धोका देता है चंद्रा रुख पताता हूं तुझे कोई दिखने राए चंद्रा कहा हो तुम चंद्रा जिसे दिखाई नहीं देता उसे धोका देकर दारूपी कर यहां पड़ा है मैं तुझे छोड़ दूँगा सोचाए ना रुख तुझे बताता हूं चंद्रा पांच रुपे के लिए तुने मुझे पचास किलो मिनट की और डलूँगा तुझे लगता है हाथ में गन आ गई यह कैसे आगी यहां पर पैसे वैसे गई भाण में भाग लें यहां से अरे जिंदर हैगा तो पैसे बहुत कमाएगा अभी निकाल लें यहां से नहीं तो फस जाएगा और अे माता जोतिलक्षमी मुझे सुद्बुध्य देना हाँ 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 ह्सायड में जा रहें मिस्सर बिन है्सकार मेंसूर का सबसे बड़ा होटल प्राइम की छट पर रात को 10 बजे पुलिस जिसे 15 सालों से ढून रही थी वो रियल इस्टेट का गुरू इस शहर का सबसे बड़ा डॉन जिसका नाम रगुवीर है उसकी किसी शाप शूटर ने माथे पर गोली मार कर हत्या कर दी है अरे बापस आज कर शूट करना तो बच्चों का खेले है ऐसा पुलिस का मानना है अब इसके आगे की छान बीन चल रही है लेकिन इस बारे में अभी तब पुलिस को कोई खो सबुत नहीं मिला प्राइम होटल के टेरस पर रात के 10 बजे घुवीर को गोली मानने वाले शाप शूटर महारती की नजर बहुत ही तेज है तो कोई महारती है तब तो मैं होई नहीं सकता पुलिस ने जो फोटो दी है वो गुंडा इस तरह दिखाई देता है चैफूर जितना लंबा अच्छे कद वाला ये लड़का एकदम मासूम सा दिखने वाला है इस पर कोई भी शक नहीं कर सकता है ओ मासूम सा दिखता है तू मेरी नजरों में पता है कैसे दिख रहा है गधे की तरह इसलिए बस स्टॉप रेलवे स्टेशन और एरपोर्ट पर पुलिस का कड़ा बंदोबस्त किया है पहले पहले पकड़ों सो इस गुंडे को पहले जो भी देखे वो अपने नजदी की पुलिस स्टेशन में संपर करे या फिर कंट्रोल रूंग को इनफॉर्म करते यह आदेश देते हुए टीजी पी ने मीडिया से बातचीत की पुलिस के मताबिक इस अधर आओ देखो ब्रेकिंग निउस देखो अरे तिरी तुप कहां पीकर पड़ा था अब तक खुनी कहीं का इतना बड़ा कान करके अराम से बैठके खुद की निउस देखे मज़े ले रहा है तू कंफरम तुने पी रखी है मैं कैसे टीवी देखू मैं तो बस सुन रहा हूं ए मुँ बंद कर अपना दिखाई नहीं देता करके मुझे बेवकू बनाता रहा हूं मुझे क्या पता था कि मैं अपने आस्तिर में साप पाल रहा हूं क्या भे कुछ भी बोले जा रहा है तू यार इतनी देर से निउस देख्के नहीं समझ मेरे तो अब मैं तुझे समझाओं क्या इतना शरीफ बनने की एक्टिंग मेरे सावने बत कर ए तेरा जनम और पालन पोशन तो लक्ष्पूर में हुए ना और वो तो दुबई में रा जिसने मुहंदास को गोली मारी है वो खूनी बहुत इशातिर इंसान है निशाना लगा कर मारने में वो बहुत बड़ा महारती है आम लोगों के बीच में रहकर वो ये सारे काम कर रहा है ये एक बार पहले भी हमारे हाथ लगा था लेकिन ये किसी ने किसी तरह से छूट ग मारे है याँ बओ लुट बहुत है ये किसी तरह से लगा बहाख किसे जह है ये बारे है ये हैक जैसाना है ये बारे है मेरे भाईया को मारने वाला इस धर्ती पर जिन्डा नहीं रहना चाहिए मुझे अभी इंडिया जाना है अरेंज करो जोलिया जोश्व मता इस स्टेट की पुलिस तुम्हें हर जगह ढूंड रही है मेरा भाई को सहरेहां मार डाला मेरे भाई को स्क्राश था अज मैने भाई करना मुझे हैं को मैं अपने हाथ होसे मारना चाहते हूं कि अपने आत्म یہ को बोलो कि उसकी डिटेल कलेट करके मुझे दे मतलब रगोवीर को मारने वाले तुम हो अरे हाँ सर तुझे क्या लगता है मैं कली लालबक से आया हूँ पेपर में टीवी में हर निउज में उस चिकनी की फोटो चपी हुई और तू कहता है मैंने मारा तो मैं विश्वास करूँगा क्या वो सब जूट है सर जब उसे दिखाई नहीं देता तो वो खून कहां से करेगा ये देखो भाई तुम मुझे मेरा पेमेंट नहीं दोगे तो भी चलेगा उससे मुझे कोई फरक नहीं पड़ता लेकिन भाई मेरे काम को अंडरेस्टिमेट मत करना सर जी मोहंदास के ठीक माथे पर निशाना लगा के मैंने उड़ाया उसे मुझे मेरे गन की कसम गन की कसम खाकर कहता है तो मुझे मानना पड़ेगा सर जी सर जी आपको कैसे समझाओ समझ भी नहीं आ रहा है जान हतेली पर रखकर रिस्क वाला काम किया है मैंने समझी है सर अच्छा सुन पेमेंट की बात है ना डबल पेमेंट ले ले डबल पेमेंट अरे हाँ डबल पेमेंट वैसे भी तु निशाना लगाने में तो और लोगों से एक्सपर्ट है ही इतने दिनों से विठल दास दुबई में चुपा बैठा था जैसे ही वो ये न्यूज सुनेगा तुरंत बाहर निकलाएगा मैंने किसी भी काम के लिए किसी को ना बोलना नहीं सिखाए सार मैं हार नहीं मानूँगा विठल दास को भी खतम करूँगा और उससे भी पहले जिसने मेरा नाम खराब किया है न उस फेक शाप शूटर को सर पे गोली मार के खतम करूँगा मार दालो भई मार दालो पेमेंट रेड़ी रखना सरजी डबल पेमेंट सर पता ने सुवा से एक पागल अत्मी बोल रहा है मिलना है मिलना है उसे अंदर भेज दू क्या भेजो उसे अंदर ठीक है सरा केसका मुझ देखा था सुवा मैंने किया नया सिगनल दिखा रहा है ऐसा सिगनल के एसा भी देखा और ये भी देखा है पर ये क्या होता है अरे किसको उठा ले अरे सुमीत ये क्या बोल रहा बता दा सर इन मतलब है नाग सिर्फ क्या दिमाग का तहीं करें तो बोलनी सकता है क्या अचा चल कोई बात नहीं ये वता यहां क्यों आया है आ आ आ ये सब क्या है ये तो शार्फशुटर के फोटो दिखा रहा है किसे बाला पड़ घया है ये-शार्फशुटरिसका करीबी दोस्त पूल रहा है कि ये क्या बोल रहा है ये कुछ समझहा नहीं आ रहा अरे पूछ रहा क्या बोल रहा है सर वो जो शार्ट शूटर है ना उसे रात को दिखाई नहीं देता ऐसा अरे तो मैं एक लगाऊं आना तो तेरी बची कुछी जबान भी हाथ में आ जाएगी और अंपिक शूटर से भी ज्यादा तेज नजर है उसने डॉन को मारा था और तू बताता है कि उसे रात को नजर सब्सक्राइब आता है ऐसी धुलाई करूआ है तेरी में अब क्या है इतना भी नहीं समझ पाएं सर वो जहां रहता वहां ले जाने की बात कर रहा है अच्छा है क्या तो दिखाएगा तू सत्या धुलाने ए तू भी चल ए चल फलोवी सर यह तो यही पर ख़ड़ा है सर अ अब क्या बोल रहा है यह सर जगा दिखाने वाला मैं हूँ इस टकले को बोलो की मेरे पीछे पीछे चल है सा बोल रहा है सर अब गदे की और अच्छा ठीक है ठीक है आई जा कि अब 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 आप प्रोब्लम में कानून को हांत पर क्यों ले रहे है अच्छा ठीक है बिठाई से हैं तूम लोग पीछे बेठो रें कि अभान पीशे आजा जल्दी क्या हो सब्सक्राइज विजिट है क्या वोड़ाफोन की तरह मैं जहां जाती हूं मुझे फॉलो करते हैं और यह क्या साप जी अब तब तो अकेले आते थी आज देखो पुरी टीम को साथ लेकर आये हो मैं यहां इसले आया हूं क्योंकि मुझे तेस्ट मैच खिलना है क्या वो क्या है अज टाइम नहीं है ट्वेंटी ट्वेंटी चलेगा क्या यह चिंपांजी कौन है थर्ड एमपायर है क्या मुट्सिं देख रहे हैं बहुत अच्छी बात है सूपर बैटिंग कर सकते हैं तॉ कोई भी जीते बैटिंग तो आप ही करेंगे ना टाइम वेस्ट क्यू कर रहे हो चलो ना फॉस्ट बैट्समें मैं हूँ ठीक है सर जी आपकी जगह पर मैं जाता हूँ है शार्प शूटर का घर दिखाऊंगा बोलकर इसके घर में लेकर आया है तू अरे साब जी आप उस सब कुछ तो ठीक है ना लगता है साब जी आज आप फॉर्म में नहीं हो सुन रहा है तू है तेरी तो मैं खुद मजा करना है इसलिए मुझे यहां पकड़ कर लिया आया 2020 मैच बॉल रही है वो यहां के लोगों को बाहर करके यहां मुझे लेकर आया तू अरे पूरी दुनिया आ जाए तो भी ना सामना कर लूँगा पर अभी नंदिनी आने वाली है उसका सामना कैसे करूं वैसे भी उसे गलत करने वाले बिल्कुल भी पसंद नहीं है देख तू बिल्कुल चिंता मत कर नंदनी जब आए कि तूसे कुल कर सारी बाते बता वालों को फेस्ट कर सकते पर अंडर लूज करने वालों को फेस्ट करना बहुत मुश्किल है तो कहा ले क्या है यार गड़ी-गड़ी लोग दरवासा पिटते रहते हैं एक तरफ तुझे अंडर वर्ल के लोग ढून रहे हैं दूसरी तरफ पुली ढून रही है सबसे अरे मलिका को बुला अर्जेंट का मामला है मेरा रोमांस ओवर्फ्लो हो रहा है बुला मलिका को इस उमर में खड़ा तो होनी पा रहे हैं और बोलने की अंग अंग फड़ा करा है अगर कुछ दिर और यहां खड़े रहे ना तो मुडर कर दूंगा मेरे बारे में जो बोलना है बोल ले मेरे उमर के बारे में बोला तो ठीक नहीं होगा अभी भी मैं तुछ से ज्यादा ताकत रखता हूँ है मलिका को बुला नरे शराफत के साथ यहां से निकल याओ वरना अंदर ले जाके तुम्हारी नजबंदी कर दूंगा पतानी कहां सिस्टर एक्चुली वह क्या हुआ कि तुम जाओ आउट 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 चला जाता हूँ आउट नंदनी वह बात मत करो गलत गलत ही है गलती कोई भी करे उसे सजा मिलनी ही चाहिए हाँ चाहिए हाँ ऐख के दूए है मैं कि और दो है अपिकल नहीं जाए है हाँ और मैंने खुचा था डॉट गैम के दूसे पैसे कममगार लेकिन तू लड़की के हात हो बहार आगया तू तो एकदम ठीक है उसना तुझ यह गोली का हमारी बता ना देखो इधर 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 अरे तू जो सीन सोच रहा है वैसा कुछ नहीं हुआ या तो कुछ और चल रहा था नंदिनी उस दिन क्या हुआ कि प्लीज बात मत करो गलत गलत ही है गलती कोई भी करे उसे सजा मिलनी ही चाहिए मुझे सब पता है मैंने तुन जैसा साथी बाने के लिए सौने ही हजार जन्मों में पुन्य किया होगा मैं लव यू मैंने बस दो मिनिट के फ्लैश बैक में मेरे ममी बापा को डॉन ने मार दिया था तुम्हें बताया लेकिं तुमने तु मेरी खातिर उन दोनों मैंसे एक को Đूंकर मार दाला हाहाहा हाहा तुम इतने बहादूर होगे मैंने कभी नहीं सूचा था तुम जब भी कहते थे मैं तुमारे सा etwas w मुझे संबस्ची नहीं आता था तुम जो कोई हाथ नहीं है तुम्हारा हाथ नहीं है मैं ये कोट में प्रूफ कर दूँगी ये रिस्पॉंसिबिलिटी मेरी है आकिर मैं लॉयर किसलिए हूँ हमारा नेक्स टागेट है उस रघुवीर का भाई विठल उसे भी खत्म करना होगा लोगों को परिशान करने वालों को इस दौन है उसकी तरफ नजल उठाएगा तो काट करग देगा और तुझे रात के समय दिखाई भी नहीं देता है याद है ना तो क्या हुआ नंदिनी के खुशी के लिए मैं विट्टल दास को जरूर मारूंगा वापरे तुझे देख के मुझे बहुत डर लग रहा है मैं सा ही नंदू यह सब क्या है इस तरह से खाना पिना छोड़ देने से किसी समस्या का हल नहीं मिलता क्या नंदिनी क्या करूँ शबरी ठेकर को बचाने के लिए कोई पॉइंट नहीं मिल रहा मुझे सारे दर्वाजे बंद नजर आ रहे हैं देखो दर्वाजे बंद हुए है तो कोई ना कोई खिड़की जरूर खुलेगी सारे खिड़किया भी कौन हो आप क्या चाहिए आपको तो आप साप में चाने करें लेकिन आपका साप तो नहीं दिखाए दे रहा है ये क्या दिखा रहे हो हूँ क्या चाहिए तुम्हें नंदू जरा देखो तो ये कौन है और रहा हूँ निकला यहांसे क्या बोल प्राएंगे एए चल निकल यहांसे तुम चिस लड़के से प्यार करती हो उससे रात में दिखाए नहीं देता क्या रात के समय जेके को दिखानी देता आ एए डंडू मैंने बोला था ना भगवान है कहा था मैंने खिड किया दर्वाजे बंद हो जाएंगे तो वेंटिलेटर जरूर कुलेगा यह वेंटिलेटर बनकर आया है वेंटिलेटर हां देखो जब अच्छा समय आता है तब बुरे से ब भी नहीं आता लेकिन जेके को रात में दिखाई नहीं देता ये बात अगर हम कोट पे बताएंगे तो हम ज़रू जीज जाएंगे यहीं बताने कि रहा है उन भी रात के समय हुआ था सूपर आइटिया शवरी तुम तब तक इनका मूह में जा करो आप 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 कुछ भी हो यह बता के रहूँगा ए रिशी तुम्हें बात बताओ रात के समय जेके को दिखाई नहीं देता है उस्टेट अपने नहीं तो इसे बताने आए लेकिन तो जानके खुद ना चलिए इसे पाता चल गया जा रिशी चलो तुम भी आ गया एक मिनिट रू कहां ओहो आओ आओ तुम्हें नहीं जा रहा तुम्हें समझाओ ना मुझे टेंश एपनी है अरे ठीक से बताना तुम जिस तरड़के से प्यार करती उसे रात के समय नहीं देता यह बताना था आपको आपको तुम्हें बहुत अच्छा काम किया अब चल निकल ले आँ से अगर नहीं तो पता अरे झी वो सच नहीं है वो जूट है डमी है जेह को बचाने के लिए सापेरे ने घुपट ने आईडिया दिया है क्या सपेरे का आइडिया है क्या औरे इसने सच का है यही बात बताने के लिए तो मह यहाँ हूं जेकै को रात के समय प्टिखाया नहींदे तила अच्छू का ऑप्रे जेकै को पस्छित कर चल गई न क्या एञ फुब इंज प्रूइ मिल रुषी लगा शायद लिकोश ओर ही है ये एक अलगतर एक आइडिया है, जेके को बाहर निकालने के लिए ये आइडिया वर्क करेगा, है ना सर? मतलब जेके को रात में दिखाए नहीं देता, ये प्रूव करना चाहती हो तो, आइडिया तो अच्छा है, पर ये इतना आसाद नहीं है, कोर्ट तुमसे प्रूव मांगेगा, और फिर जेके को नाइट ब्लाइडनेस है, इसका मेडिकल सर्टिफिकट कहां से लाओगी तुम सर, वो कोई प्रॉब्लम नहीं है सर, शबरी रामचंदी डॉक्टर के बहुत क्लोज है, और रामचंद्र मेडिकल सर्टिफिकर देने वाले नटराज के बहुत क्लोज है, चाहे जो हो जाए, नंदिनी को ये बात पता नहीं चलनी चाहिए, नहीं तो बेचारी का दिल टू क्या, मेरे बारे में वो सब जानकर उचलने लग गई, ये कैसे हो सकता है, पहले उसे लगता था, उसके अंदर कमियों तो उदास रहती थी, अब उससे पता चल गया कि तुभारे अंदर भी कमी है, एक्वल होने की खुशी में अब उन नाचने लगी है, सूपर या, मेरी तुम ने तो मेरा सर का बोजी उतार दिया, अब आगे नजाने क्या होने वाला है, कहां जा रहे हो तुम, आकर बताता हूं, तुझे तो दिखाई भी नहीं देता, लेकिन तेरे साथ लोका छुपी खेल रहा हूं, यहां छुपा है रे तु, तु, यहां, सौ साल जियेगा तु, मेरी उमर का तु छोड़, तु अपनी उमर पर थोड़ा अच्छे से ध्यान दे, कोई भी आए तो तुरंद गन उठाने से कुछ नहीं होता है, उसमें बुलेट है या नहीं वो भी तो देख ले, हाँ, तु देख सकता है क्या, हाँ, मुझे दिखता है बोलूगा तो भी कन्फ्यूज होगा, नहीं दिखता बोलूगा तो भी होगा, मुझे नाइट ब्लाइडनेस है, कन्फ्यूज हो गया ना, कन्फ्यूजन से बाहर निकलो, मेरे पास ज़्यादा टाइम नहीं है, डिरेक्ट पॉइंट पर आता हूँ, तु अपनी बात रहने दे, उससे पहले मेरी बात सुन ले, उस मोहंदास को मारने की जिसने सुपारी दी थी, वो कहता है मोहंदास को मै मैंने नहीं मारा, इसलिए सुपारी के पैसे देने में परिशान कर रहा है, और उसकी वज़ा तू है, ये क्या बॉस, ये कौन सी बड़ी बात है, छोड़ो मैं क्लियर करता हूँ, रगुवीर का भाई विट्टल दास कहां मिलेगा, ये तुम मुझे अभी बताओगे, बक इसलिए उससे पहले, मैं इसे उठा लूँगा, बै गते, उसको मारने के लिए मैंने अल्रेडी सुपारी ले लिया, प्लान बना कर पस उसको मारना बाकी है, गुरू, हम दोनों के बीच में कैसी लड़ाई, तुमने रगुवीर को मारा उससे मुझे बहुत फायदा हुआ है, अब वो बिट्टल दास कहा है, मुझे बताओ, मैं उसे खतम करके वो क्रेडिट तुम्हें दूँगा, तब होगा हिसाब पराबर, वो अभी कहा मिलेगा? यार, तुने मुझे यहां बुलाया, तुम्हें जोश में आत हो गया, लेकिन यहां पर फाइट होगी सोचकर मेरे हाथ पर कहां आप रहे हैं, यार, अरे, फाइट से पहले गाना होता है, और तू सब्सक्राइब तू ही है क्या, शापशूटर, हाँ, हाँ, सब तो ऐसा ही सोच रहे हैं, ये, तुम मजाग कर रहा है, भाई से मजाग कर रहा है, भाई, आप इशारा कीजे, मैं अभी इसकी खोपड़ी में गोली उदाते हूँ मेरे भाई को पारने वाला इतनी आसान मौत नहीं बरना चाहिए, मजा नहीं आएगा या, लखी बोई, तुम्हारी मौत की तारिक तुम्हारे पास आ रही है, तुम्हारे मन में जो भी इच्छाए हैं उसे पूरी कर लो, टाइम इस वेरी शॉर्ट, हाँ, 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 तुम्हे नकली गंद दिखा कर मार डालेगा, मार डालेगा करके हूल दे रहा था, तु जानता नहीं मैं कौन हूँ, हाँ, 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 क्या है कि एक्टिंग अगर अच्छी करूँगा तो नेच्रल लगेगा ना बोस, तेरी नेच्रिल एक्टिंग तो मुझे भी पसंद तुझे मैं छोड़ दूँगा, एक बात बता, पर तेरे इस परफॉमेंस के बारे में तेरे बॉस को पता चला तो, एक्टिंगर माँ, जिस मुझे बालता हो, जिसे अपरैम्हाँ, वहा हारे अएँ अगर शिकार आखों के सामने हो तो उसका शिकार किया जा सकता है लेकिन ये तो छुपकर वैठा है तो उसे कैसे वारे कहां ढूंडे उसे नोड़ा पीटता रहता है ना निगल सकता हूं न उगल सकता हूं तुछ में तेरे आगे दोनों हाथ जोडता हूं भगवान के लिए चुप वजा मेरे भाए चोड़िये सथ एक सो पचास रुपए दोना एक सो पचास रुपए वो देखिया आपका आदमी गाय की तरह चर र नहीं रहा है उसके लिए डेट्शों पर नहीं हुआ क्या अरे क्या बोल रहा है ये शार्प शूटर के बारे में बता रहा है अगर फिर से उस शार्प शूटर के पारे में रॉंग इंफॉर्मेशन दी तो तेरी चाह से रुआ है क्या मतलब है ये कि वो मेरे घर में मेरी बेटी को गले लगा कर सो रहा है नहीं तो कैन कि बीबी के साथ सोया हुआ है अगर अगर अभी उसकी मा के पास जाएंगे तो हम उसको आराम से पकड़ पाएंगे अब तो साथ सूटर की मा का घर दी खाएगा और अगर अब की बार तुने कोई भी कड़बर की तो लाथी में मिर्ची पाउडर भरके मरने तक मारूँगा तुझे मैं अब चल चल क्या क्या ये अरे लेकिन ये तो मेरा है अब तो ठीक है ना चाल अब अश्की तुम है लिए δocyण हमारे खानदान से आज तक कोई पुली स्टेशन नहीं गया और नहीं कभी कोई पुली ताख ऑ्स I am जो आप बोल रहे हैं कि वह सच है माजी आपको क्या लगए है कि हमारे पास कोई और काम नहीं है गलत मत समझेगा लेकिन आप जो बोल रहे हैं किया वो बाकई सच है देखिए मा सुर्गवासी हुई अपनी मा की कसम खाकर कहता हूं कि मैं जो बोल रहा हूं वो सच है तो चलिए सबको मेरा नमस्ते आये सर बोलिए अरे जाने दीजे न माजी ये सारी बाते इनके सामने अगर दोलिए ले सुनिये बोलिए रहने दीजे ना बोलिए सर बोलिए ना ऐसा है कि इनके बेटे ने एक बहुत बड़े अंदरवर्ड डॉन को मार डाला है किस समय उसने मारा रात के सारे दस बज़े होंगे माइक में बोलिए रात के साड़े दस वजे होंगे अमावस की रात को हाँ आजी अमावस की रात को ही मारा है कितने दूरी पर था यही करीब 500 लोगों को बताइए वो कुछ 500 मिटर दूर होगा मतलब वो एक तरह का स्पेशल खुणी मारा है वाकई एक तरह का स्पेशल खुणी है इनको बताइए यह खुण कोई साथारान आदमी कर ही नहीं सकता इंस्पिक्ट्र साब हो गया साड़ हो जाए पंद्रह साल से पुलिस के हाथ जो अंडरवल का डॉन नहीं लग रहा था 500 म बिल्टल दूरी से अमा वस्या की रात को मेरे बीटी में शूट किया है तो उसकी कपैसिटी क्या होगी आप लोगों को पता चलने चाहिए ना देखिए इसे कहते हैं गाव छोड़ने से ही तरक्ति मेरे बेटी को शेहर बेजने का मेरा मक्सब सार्थक हो गया सार्थक हो ग बेटे ने खून किया तो ये बोल रही है कि मुझे उस पर गर्व हो रहा है कैसी वाई ये सब चल क्या रहा है उस दिन तू ऐसा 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 करके मुझे वैश्चा के घर पर ले गया था और आज ऐसा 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 करके तू यह माजी के पास नहीं कर आया है अरे इस बेचारी को क्यों मार रहे हैं गुसा मत होए आए मेरी साथ आए अरे सैर आप उनके साथ बहस क्यों कर रहे हैं जहां बोल रिये चलने के लिए चलिये न तो टॉर दूगा मैं तेरी देख क्या रहा आप चाल ले इंस्पेक्टर साब यह आने वाली पीड़ी है अगर इन सबको मेरे बेटे की कहानी बताएंगे तो इत्याहस बन जाएगा इन्हें बताऊ मैं तो क्या एक बार बोल दीजे प्लीज बोलिये न वह मैं यह कह रहा था कि वह चो इनका जो बेटा है न वह समझके आए चले साथ यह हमारी गाव की सबसे मुख्य जगा है तो आप यह चाहती है कि वह बात मैं यह भी बोलू है ना देखो बाताओ इस माजी के बेटे ने हो गया ना अब चले अब कहा जाएंगे जाते समय कभी पूछना नहीं चाहिए यह पता नहीं है क्या तुझे चाल अम्मा साथ यह भी आपकी मां की तरह स्वर्ग के दर्वाजे पर खड़ी है आप इने एक बार बताएंगे तो बस हो जाएगा यह बात स्वर्ग तक पहुच जाएगे प्लीज आपके आगे हाँ जोडती हूँ प्लीज इने बोलिए पताइए ना हैता यह ना सर अमा इनका बेटा एक अफते पहले एक फेमस अंडर वाल्ड डॉन को रात को सारे दस बजे के आमावस्या की रात को बात सो मीटर की दूरी से शूट करके मा ना ला यह किनिस बुक में रिकॉर्ड वन गया है यह कोई साधारन मुर्डर नहीं है यह स्पेशल मुर्डर है स्पेशल मु आमा कोई साधार का ला यहीं है? कॉनसे पक्ष से आए हो? सुना क्या बोली? क्या मा जी? तो bard program आप्रा मानियेगा थोड़ा कम सुनाए देता है तोड़ा उच्छा बोलेंगे ना तो सब शुनाएदेंगा तो सोड़ा जोशात Yea तो थोड़ा जोशीश। प्लेस। खिर ना ? खिर खिर शुंड जड़ा केमा कराए यह कोई साखान मुर्डर नहीं है यह स्पेशल मुर्डर आपको स्प्राई दे रहा है कि नहीं पेंशन देने आये हो क्या इंस्पेक्टर साप मेरे लिए सिर्फ एक बार सूर से जोर से बुलिए बस एक बार लास्ट हाँ जोर से कि अबार कि यह स्पेशल मुर्डर है क्या इतने धीरे धीरे बात कर रहे हो थोड़ा जोर से नहीं बोल सकते हैं कि मेरा बकरा बना रहे हैं तुम लोग इस सब की वज़े वो साला नागा ही है उसी ने इस क्या है यह सब डॉन कहलाते हो और अम्मा मस्या की रात को तुने मर्डर किया और तो तो एक शाब शूटर भी बन गया देखो मा अब परिशान मत हो कल कोट में सब ठीक हो जाएगा तुझे देखने को बहुत मन करता है बिटा घर कब आएगा तुम्हारे लिए एक बहु ढूंड लिया है उसी में आजकल बिजी हूँ सच में बिटा कब मिलवाएगा उससे जल्द से जल्द जल्दिया बिटा मुझे उस योर ओनर कट घरे में खड़ा ये अपराधी जेके यानि कि जै किशन नाम के इस आदमी नहीं रगवीर का खून किया है ये साबित करने के लिए मेरे पास बहुत सारे सबूत हैं मैंने जो सीडी आपको दी है वो फूटेज आप देखेंगे तो आपको सच्चाई का पता खुद बखुद चल जाएगा रात का डिनर करने के लिए दिन में होटल में आने की क्या जरूरत है खाना तो रेस्टूरेंट में खाते हैं लेकिन ये जेके, रिसेप्शन, पूल एरिया, स्पोर्ट्स एरिया, टेरेस यहां तक की होटल के एक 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 इंच का सर्वे कर रहा था क्यूंकि इसे उसी रात को उस वारदात को अंजाम देना था जिस दिन खून हुआ था उस दिन से ये छुपा बैठा था और आज सीधे कोर्ट में पेश हुआ, क्यूं क्यूंकि इसके पीछे मुख्य कारण है कि जब खून हुआ था उस समय कोई दूसरा आदमी लिफ्ट से टेरेस तक गया ही नहीं था, गन पर मिले हुए फिंगर प्रिंट्स और खून से संबंधित फॉरेंसिक रिपोर्ट आपके सामने ही है, इतने सारे सबूत होने के अबिक मेरी क्लाइंट ने होटल का सर्वे किया था, ये बात सच है, जब खून हुआ था उस समय लिफ्ट से छट पर गया ये बात भी सच है, उस गन पर इनके फिंगर प्रिंट्स हैं ये भी सच है, पर इन्होंने ही खून किया है, ये बात सच नहीं है, औजेक्शन योर सर्वे कर रहा था, ये सच है, लिफ्ट से उपर गया ये भी सच है, गन पर मिले फिंगर प्रिंट्स भी सच है, पर खून इसने किया है, ये सच नहीं है, वेरी पनी, हलो, माननी ये पीपी जी, आपके दुख को मैं समझ सकती हूँ, योर आनर, मैं अब तब मुद्दे पर नहीं आई हूँ, इन्हें थोड़ी दिर चुपचा बैठने के लिए कहिए प्लीज, अब्जेक्शन ओर रोल, यू कन प्रसीड, तांक यू ओनर, जिस समय खून हुआ, मतलब रात के करीब साढ़े दस बजे, पॉइंट भी नोटेड यू ओनर, ये सब मेरे क्लाइन को अबही किसी इंसान का खुन नहीं कर सकता, क्योंकि इन्हें रात के समय दिखाई नहीं देता, इन्हें नाइट ब्लाइडनेस की बिमारी है, और ये इनकी खांदानी बिमारी है, ये रही इनकी मेडिकल रिपोर्ट, इसे सर्टिफाइ किया गया है गवर्मेंट आई मेरा क्लाइन तिर्दोष है इसे प्रूफ करने के लिए इससे बड़ा सुबूत नहीं हो सकता 500 मीटर की दूरी पर ताथ के साड़े 10 बजे एक अंधा इंसान शूट कैसे कर सकता है No way, that's all your honor सबूतों को मद्दे नजर रखते हुए ये अदालत जेके अलियास जैकेशन को बेगुना मानकर बाईज़त बरी करती है साथ में असली अपराधी कौन है जल से जल उसका पता लगा कर उसे अरेश्ट करने का आदेश देती है डाट्टर थांक्स पर आरहां अलों कोण खोटी सी वात के लिए थैंक्स के ली है है खुछ है शुदी का दूमाइर इंक नैतार कर एंगे धना अधनी हच्फे पर अन्नक्र नहीं कह आपकर कैसं थैंक्ष Onlyивать उदर चलके बात करते हैं, इतर डिस्टर्बिंस को जाधा ही है, इन्हें मौका मिले तो कोट को ही लॉज बना देंगे, नांसेंट, हुँँ, थैंक यू नंदू, तुमने मेरे लिए बहुत रिस्क उठाया है, इसमें रिस्क कैसा, मेरी खुशी के लिए, तुमने आगे आं, यहा यहा, यहा, यहा यही यह, अध्यर राइट, है रात में मे दुम्हें दिखायि नहीं देता है? पर क्या बात है तो आपको दिखाई नहीं देगा है अब कितने भी प्रूफ लेकर आईए सारे जूट हैं बस एक ही पॉइंट में साबित कर दूँगी चलो हुआ है थोड़ा का मसता है आज हम लोगों के इकठा होने का कारण दुगनी खुशी है पहले खुशी की बात है कि इन दोनों की इंगेजमेंट है और दूसरी खुशी है कि नंदनी केस जीत गई है इसका सारा क्रेलिट अंकल को जाता है इन्होंने मुझे जूटी और तभी मैं केस जीत पाई जूटी रिपोर्ट देखे आपने बनाए थी जूटी रिपोर्ट तू जो होटल के लिफप में फिंगर प्रिंट्स और गन पे जो फिंगर पृंट चोड़के आया था अगर उसकी जूटी रिपोर्ट ना ते तो बच जाता क्या अगर मेरी नंदिली उदास हो गई ना, तो हम दोनों का प्यार काप में हो जाएगा, क्या आप चाहते हो कि मैं आपसे बात ना करूँ, ब्रेक अप कर लूँ, मुझे यह समने चाहिए, आप बहुत अच्छी है मा, मुझे बहु के रूप में स्विकार किया, लेकिन वो बीमा मुझे उस पर भारोसा है, वो कभी भी मेरा साथ नहीं छोड़ेगा माजी, दिन में भले ही एक बार ते रहात छोड़ दे, लेकिन रहात के समय तो ते रहात बिल्कुल नहीं छोड़ेगा, वो क्या है ना, शादी के बाद, हम लोग फर्स नाइट नहीं रखेंगे, फर्स दे रखेंगे तो चलेगा, मैंने जो रिपोर्ट दी थी, आपने फिल्कुल जूटी रिपोर्ट दी थी, उस राद को क्या हुआ पता है आपको, जैके, तुमने रात बोलाई तो मुझे कुछ याद आया, एक्स्क्यूज मी, आओ, मैडम, फ्ली सेक्ड्स प्लीज, को मैं, अच्छा, डॉक्टर साप, ये लोग इधर उदर उठकर क्यों जा रहे हैं, कोई प्रॉब्लम है क्या, मैं तो डॉबल कन्फ्यूज हूँ, आपने डॉक्टरी पास किये हैं, मैं, मुझे तो लग रहा है कि फेल हो गए होगे, मैं घॉल्ड मेडलिस, कहां से चुड़ा है, महानात्मा, तुम चुप रहा होगे क्या, मैं सब सभालूगी, हमारे मामले में माइनस इंटो माइनस इस इकॉल टू प्लस होना है, और हमें खुश रहना है, तो फर्स नाइट ठीक नहीं रहेगा, फर्स दे ही अर्चा है, ऐसा मैं नहीं मम्मी बोल रहे थी, क्या हो बिट माइनस प्लस प्लस माइनस कुछ भी बखवास करता रहता है, यह सब करने के लिए तो क्या मैंस कर ठीचर है, यह माइनस प्लस उल्टा सिधा बोल रहे हैं, आपको कुछ समझ में आया है क्या, जिसने साइन किया उसे ही नहीं पता, तो अंगुठा लगाने वाली मुझे कहा पता होगा देखो डॉक्टर साब इसा उल्टा सिधा क्वेश्चन पूछेंगे तो सब कुछ उल्टा उल्टा हो जाए, देखो पहले तो निगेटिविटी अपने दिमाग से बिल्कुल निकाल दो, अब उसने हां कर दिया तो चुपचा सगाई कर ले ना, सब कुछ के लि क्यों मर होगा यह माजी, मैं जो बताऊंगा वह आपसे बरदास नहीं होगा, बता, नहीं माजी, बोल कहा ना, फिर अपने दिल को सम्हाली, ठीक है, वो जो दूर बैठा है ना, वो आपका बेटा, उसको रात के समय दिखाई नहीं देता, ये बात मैंने उसे खुद है ये बात को ये थे खुद नहीं मानथी। इससे बात और है, आपकी बाए बीवारी भी है। उससे उसे भी बीमारी है कौन से बीमारी नाइटोफोबिया कौन सा फोबिया नाइटोफोबिया मतलब क्या होता है सुनने में तो बड़ी भयानक बीमारी लग रही है अरे असी बीमारी नहीं है जिसे कोई डर जाए भयानक बीमारी नहीं है इतुला खीच करके बोल रहा है क्या यह बाट मेरा बेटा जानता है आरे उसे नहीं पता है मतलब वह जानता है लेकिन यह बात उसे नहीं पता इसा नहीं पता है वह सोच रहे हो और हम सब को पता है ऐसा पता नहीं मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है पर दे जाहती है ना आपके बेटे की शादी हो जाए बस में ते रहा जोडती हूं कुछ करना बेटा रिंग दे दो यह ले ले बेटा कुछर बेटा मेरे हाथ में गंदेखते ही तुमेरा बड़ा भाई बन गया तुम्हें ट्रिपल पेमेंट दूंगा मारना मत मारना मत वो सारी पेमेंट अपने घर वालों को देडे तेरा अंतिम संस्कार अच्छे से करेंगे इसमें मेरे कोई गलती नहीं है आप से और आपके भाई से मेरे कोई दुश्मनी नहीं है मैंने आपके भाई का कतल किया है लेकिन करवाया उसने है आपने बोला मैंने उसे माड़ ड़ा अब मुझे छोड़ दो भाई थैंक्स भाई आपका या है सन मैं जिन्देगी पर नहीं भूलूँगा चलता हूँ भाई जुनियर सीनियर को मारने वाले को इतने हसानी से छोड़ दिया हम काम खत्म होने के बाद आदमी खत्म करने वालों मैंसे हैं इसे कैसे छोड़ दूंगा गलती की है गलति की है गलती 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 करने वाला जिन्दा नहीं पचेगा तू क्यों काप रहे है हैं सुर्य խी जा उस रहगवी को मारने वाला शुटर हैं और इसन ने शुपारी दी लेकिन मै और तू.. उस चिकने को दिखाकर मुझे रामायर कता सुना रहाज था मुझे वाप कर दीजे भाई वो चिकना भी सिधा आद्मी नहीं है इन सब की वज़ा से ही मुझे वो लोग पसंद नहीं जो मेरे दुश्मन की बढ़ाई करते हैं मैं उसे यहां खत्म करने आया हूँ भाई आप यहां खुद नहीं आये हैं आपको यहां बुलाने वाला वही है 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 हाँ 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 यह बात मैं अच्छे से जानता हूँ भाई को मरुआया रागाउ ने भाई को मारा शाप शूटर ने और यह जो बंदा है यह किसी और बज़ास साथ 15 साल से एक लड़की मुझे और मरे भाई को खत्म करना चाहती है और उसका साथ देरा है वो चिकना मुझे वारने का वादा किया है उसने उस तक पहुँचने के लिए उसने उस नौट रिचेबल शॉपशूटर को ढूणने का रिस्क उठाया और उसके जरीये वो तुम तक पहुचा वो खुद को ओर स्मार्ट समझता है मैं उसका पाप उस दिन तुने उसके गण नहीं तानी थी बलकि तू उसके गण के निशानी पे था तेरे हाथ में डुपलिकेट थी और उसके हाथ में ओरिजनल गण आपको पता नहीं चले इसलिए मैंने ऐसी गलती की भाई माप कर दीजे भाई तू गधा है तो क्या मैं भी गधा हूँ है मैं गधों को नहीं पालता हूँ हलो विठल दास ओहो नमस्ते वास आ गए ना इंडिया आना तो पड़े गाई ना क्योंकि तूने अपनी महभूबा से वादा जो किया है है तू जंगल के शेर को अपने घर पे बुलाना चाहता था ना हाँ तू जिस लड़की से प्यार करता है मेरे आदमियोंने अब तक उसे उठा लिया होगा मेरी पावर नहीं जानता तू उसी के साथ आकर उसके सामने ही तुझे कुट्टे की मौत मारूंगा मेरे अड़े पर ही आजा क्या अड़ा तेरा अड़ा सूपर अड़ा तेरा टाइम मेरा रात को सूरज डूबने के बाद मिलते हैं ठीक है ना मेरे बारे में पूरा चान बीन करके आया क्या रेमंड्स आपकम्लेट मैं आदी अदूरी जानकारी के साथ में कोई काप नहीं काता सी यो तुनाइड नागी मैं करीँ अ सबस्क्क साह्त है और यही दोंडों से एड़ से कले कि हो और जो क्योंन दिख एक जचा कि लुग और हो कि दो कि दो को कि दुग है यह है यह है हैह भर ठक Down हैह ऍूह छो खो हैह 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 है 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 यहाँ! है! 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 ए, लेक्षारो! लेक्षारो! अधिया उसे अधिया यह का फास किया मैं अरे आधिया अरे अरे नहीं क्या हो गया यह आधिया को है तो किया अरे दैनी आधिया त। प्वार भार फ्वार प्वार। जढानि रिंग तरे रा है विन रहर दिन एग है ए रहर रहर» कि उतन ए व है मैं आप से प्लीज जाप तुमने मुझसे माता किया था कि तुम इसे मारोंगे उठाए जिसक्राइब मैंने इसे पंद्रा सालों से इसार किया है तुम दोनों मिलकर मुझे खत्म करोगे मुझे मैं तुम दोनों को खत्म कर दूंगा खत्म कर दूंगा तुझे एक सच्चाई पता है ना इसे रात को दिखाई नहीं देता यह एरो नहीं सीरो है किसके भरोसे पर आईये तु कि पर यह थे यह पाउडर्ण, डालुगा तुम आके तो जलेगे यह यह अब तू भी अंदा हो गया है मैं भी अंदा हूँ ये गेम तो मेरे लिए पुराना है लेकिन इस समय ये गेम तेरे लिए बड़ा प्रॉब्लेम बन गया है ब्लाइंड गेम शुरूँ राओन द्थ MALE अँद है लिए बने लिएख लुड़ाव आपी है लोग whisper इので जो जून एको जा करो दो here आउ उॉई सतायो खाहए होजे हाोघए है आए हाँ तुन्हों से मार डाला वरना वो तो मुझे भेण बकरी की तरह मार रहा था और एक मारता तो मैं मर ही जाता यार अब क्या हुआ नागा सब कुछ खोल खल कर नंगा आ रहा है तुम जिस लड़के से प्यार करती उसे रात के समय दिखाए नहीं देता यह पता ना था आपको इससे बंद कर दो यह बात मुझे पहले ही पता चल गई है अरे ओए नागा उसे उसके बारे में पता है उसे इसके बारे में पता है इन दोनों के बीच में ज्यादा के रियेट करने से पहले तो निकल ले यहां से अप्टा यहां तो यह आखिश्थ को को को